गुड मॉर्निंग बच्चों। हम लोग चतुर्थ पाठ अकारान्त पुल्लिंग शब्द प्रथम पुरुष बहुवचन देखेंगे। तो पिछले क्लास में हमने एक वचन और द्विवचन को जाना था। तो अब हम लोग बहुवचन पर आते हैं। तो बहुवचन किसे कहते हैं? बहुवचन दो या दो से अधिक संख्या होने पर उसे हम बहुवचन कहते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि बहुत सारे चित्र दिए गए हैं और इन चित्रों से आपको समझ में आ गया होगा कि ये सभी क्या है, बहुवचन है। अब हम जो उच्चारण करेंगे, जैसा उच्चारण करेंगे, आपको उसी तरह से उच्चारण करना होगा। तो शुरू करते हैं। बालका, नरा, छात्रा, नृपा, मृगा, कपोता, मयूरा, कुक्कुटका, भक्ता, शिक्षका, चिकित्सका, सैनिका, वानरा, सिंह, गजा, अश्व, मूषक, वृषभ, कुकुरा, सुका। अब देखिएगा कि हम पहले एक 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 शब्द में देखें। अब हम लोग वाक्य में उसको देखेंगे। छात्रा पठंती, इसका अर्थ है कि अनेक छात्र छात्र पढ़ते हैं। वानरा कूदंती, अनेक बंदर दौड़ते हैं। शिष्या लिखंती, अनेक शिष्य लिखते हैं। मूसका धावंती, अनेक चूहे दौड़ते हैं। ते बालका सन्ति, वे सभी बालक हैं या वे बालक हैं। ते सैनिका सन्ति, वे सभी सैनिक हैं या वे सैनिक हैं। गायका गायन्ति, गायक गाते हैं अर्थात अनेक गायक गाते हैं। भक्ता नमन्ति, अनेक भक्त नमस्कार करते हैं। दीपा ज्वलंती, अनेक दीप जलते हैं। भ्रमरा गुंजन्ति, अनेक भौरे गूंजते हैं।
अब यहाँ पर वाक्य तीन तीन दिया गया है। तो पहला क्या है? ते के संति तो वे सभी कौन हैं या वे सब कौन हैं? ते अश्वा सन्ति वे घोड़े हैं। अश्वा धावन्ति, घोड़े दौड़ते हैं। ते के सन्ति, वे सभी कौन हैं? ते खगा सन्ति, वे सभी पक्षी हैं। खगा मतलब पक्षी। खगा उत्पतन्ति, पक्षी या फिर पक्षियाँ उड़ती हैं। तो ये तो हो गया पाठ और इसे आपको अच्छे से पढ़ना है। और कुछ जो आवश्यक शब्द दिए गए हैं उनको आप याद भी कीजिएगा। और ये संक्षिप्त में यहाँ पर आपको शब्दार्थ में दिया गया है, ये सभी को आपको कॉपी में लिखना है। तो ते से लेकर उत्पतंती तक। अब यहाँ पर देखिएगा व्याकरण, तो इसका व्याकरण है धातु। धातु में अंतिम प्रत्यय लगाने पर प्रथम पुरुष बहुवचन की क्रिया बनती है। प्रथम पुरुष की बहुवचन की क्रिया। अब बोलेगा प्रथम पुरुष मतलब पहला होना चाहिए, और ये बहुवचन कैसे हुआ? तो संस्कृत में प्रथम पुरुष को बहुवचन में रखा गया है, ध्यान दीजिएगा। जैसे अस जोड़ अंति संति, नम जोड़ अंति नमंती, उत्पत जोड़ अंति उत्पतंती, धाव जोड़ अंति धावंती, गम जोड़ अंति गच्छन्ति, दृश जोड़ अंति पश्यन्ति, गुंज जोड़ अंति गुजंती, ज्वल जोड़ अंति ज्वलंती। तो इन सभी को आपको याद करना है और इसको कॉपी में लिखना है। ये सभी आपको ये नहीं सोचना है कि एग्ज़ाम में हमको जो मिस लिखवा रही है वही आएगा। आपको पढ़ा दिया जा रहा है, आपका कहीं से भी प्रश्न आ सकता है, इसलिए सभी चीज़ को विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।